हेलो, वेलकम टू नियूराइस क्लासेज, लास्ट वीडियो में हमने हडपन सिवलाइजेशन और उसके हाउजेज, रेंज एंड स्ट्रीट के बार में डिसकस किया था आज का हमारा जो नेक्स टॉपिक है वो है लाइफ इन दा सिटी यानि कि नगरिय जीवन हडपा के सिटीज में बड़ी हलचल रहा करते थी, वहांके लोग हमेशा कहीं न कहीं बिजी रहते थे यहाँ पर लोग नगरों के special buildings के planning में लगे रहते थे रूलर्स के रूलर्स को दूर दूर से precious stone, metal और बिकुछ उपियोगी चीज़े लाने को भेजा जाता था और मेभी जो rulers थे वो beautiful beads, golds और silver के ornaments जैसे valuable objects को अपने पास रखे इन cities में scribes यानि कि लिपिक होते थे जो कि seals पर और मेभी कोई different different चीज़ों पर लिखने का काम करते थे जो आज के टाइम पर survive तो नहीं है क्योंकि हम उसके कोई evidence नहीं मिले हैं बट वहां के जो चीज़े देखके पता चलता है कि जो scribe से वो चीज़ों पर लिखा करते थे besides this cities में men and women जिने craft person यानि कि शिल्पकार कहा जाता था वो एक साथ मिलकर घरों पर या किसी special workshop पर different different चीज़े बनाते थे वहाँ पर लोग traveling भी किया करते थे और पास और वापस आते समय अन्य जगहों से मिलने वाले कुछ raw materials भी ले आया करते थे और साथ ही कुछ कहानिय stories जो कि वहाँ पर कुछ प्रचले stories उस time के होंगी तो सुनकर आते थे और अपने लोगों को बताते थे वहाँ पर मिट्टी यानि टेरो कोटा टॉइस से बने खिलोने भी as evidence हमें मिले हैं जो कि खिलोने मिट्टी से बने थे अब कुछ बाते जो है हरपन सील के बारे में यहाँ पर आपको एक हरपन सील का एक picture दिखेगा सील यानि कि मुहर जो कि इस सील के उपर का sign एक खास script में है यह subcontinent के earliest form of writing का example है scholars ने इन script को पढ़ने समझने की बहुत कोशिश की परन्तु अब तक किसी को इसका exactly अर्थ नहीं मालू अब next है new craft in cities यानि की नगर और national archaeologist को जो चीज़े वहाँ मिली हैं उनमें mostly stones, shells, metal, copper, bronze, gold और silver से बनी चीज़े मिली है copper और bronze से लोग tools, weapons, ornaments और vessels बनाते थे और gold और silver का use केवल ornaments और vessels बनाने के लिए किया करते थे यहाँ पर जो evidence मिले हैं उनमें से सबसे attractive beads, weights और blades है जादर beads, carnelian, stones यानि की red stones से बनाए गए थे stones को काट कर और तराश कर मन के बनाए गए थे इनके बीच hole किया जाता था ताकि धागा डाल कर माला बनाई जाए हडपा के लोग stones से seals बनाते थे इनकी जो shape होती थी वो rectangular होती थी जिस पर animals के चित्र मिलते थे हडपा के लोग red pots भी बनाते थे जिस पर black color से सुन्दर से design भी बनाते थे most probably 7000 साल पहले मेहडगर में लोगों में cotton की खेती बेड़ा मोहन जोदारों में archeologist को कपड़ों के टुकड़े lid of silver vase यानि की जो silver vase होता है उसका धक्कन और copper के objects as evidence मिले हैं terracotta और fans यानि की पक्की मित्टी तथा fans का use thread को spin करने के लिए किया जाता था अब है next embroidered cloth मोहन जोदारों में एक महत्पून वैक्ति की पत्थर से बनी मूर्ती मिली है जिसने embroidered garments पैने थे इससे पता चलता है कि वहां की लोग embroidery भी जानते थे अब है stone weights अब है stone weights यहाँ पर जो stone के बाठ है उसे चट stone से बनाया गया था इन्हें maybe precious stone और metals का use करके बनाया गया होगा इनमे से most of the things थी वो specialist द्वारा produce की जाती थी और specialist उन्हें कहा जाता था जो किसी खास चीज को बनाने के लिए special training लेता है जैसे कि पत्थर तराशना मन के चमकाना या फिर मुहरों पर craving करना और हर वेक्ति specialist नहीं हो सकता हमें ये भी नहीं पता था जाके सरिफ मेल या मेल ही special training लेते हुगे या female शायद से male और female दोनों ही specialist हुआ करते होंगे और उन्हें से कुछ ही हुआ करते होंगे यह निकि सारे specialist हुआ करते होंगे और सारे ही train हुआ करते होंगे अब जो next topic है topic वो है fence shells or stone naturally पाए जाते थे लेकिन जो यह fence होता था उसको artificial किया जाता था पत्थरों के चूरन और sand को gum में मिलाकर उनसे object बनाए जाते थे इसके बाद उन objects पर एक shiny layer चड़ाई जाती थी then shiny glassy surface को blue और sea green color से color किया जाता था fence का use beads, bangles, earrings और tiny vessels बनानी के लिए किया जाता होगा अब fence तो इत्ता ही अब इसके जो आगे का part है वो हम next video में cover करेंगे so thank you, please subscribe my channel and like my video